भाई आप सबको नमस्कार। एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और 2023 का सबसे हॉट टॉपिक है ये CGL 2023, क्योंकि CGL 2023 में ही जो वैकेंसी आनी है आएगी और जिसकी नौकरी CGL से लग गई 2023 में उसकी लग गई, नहीं तो आगे आने वाले वैकेंसीज में कमी होगी और तैयारी बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी और चीज़ें धीरे धीरे मुश्किल होती जाएंगी। एक बहुत ही बढ़िया सा फुल प्रूफ स्ट्रेटजी बनाया मैंने CGL 2023 के लिए। छः महीने का पूरा स्ट्रेटजी है। मैं इतना लेट इसलिए दे रहा हूँ कि एक तारीख को इसका नोटिफिकेशन आएगा और मेरे हिसाब से जून के लास्ट में या जुलाई के स्टार्टिंग में इसका प्री एग्जाम हो जाएगा। सितंबर लास्ट या अक्टूबर के स्टार्टिंग में इसका मेंस एग्जाम हो जाएगा और सिर्फ मेंस तक ही अब एसएससी ssc के हाथ में है। मेंस के बाद इसको रिजल्ट देना है। इसका मतलब अगर हम सब कुछ अच्छा करके चलें, अगर हम एम ई ए एस ओ की बात करते हैं तो दिसंबर तक की ज्वाइनिंग आने की भी आशा बढ़िया से संभावना है। मतलब कुल मिला जुला के देखा जाए कि अगर आपको नौकरी लेनी है इस बार 4600 ग्रेड पे की नौकरी लेनी है तो आपके हाथ में एक नौकरी आ सकती है इस अगले दिसंबर तक, जो दिसंबर आपका। अगर हम यहाँ से अब स्टार्ट करते हैं तो मेरा नाम है भाई किशन कुमार गुप्ता। CGL 19 से मैं एज एक्साइज इंस्पेक्टर सेलेक्टेड हूँ और चेन्नई में पोस्टेड हूँ। प्री में मेरे 183 मार्क्स थे और मेंस मेंस में मेरे मैथ्स में 207 नंबर थे और इंग्लिश में मेरे 185.5 नंबर थे। तो मैं अपने आप को इस काबिल समझता हूँ कि मैं लोगों को थोड़ा सा गाइड कर सकता हूँ। ठीक है, टारगेट हमारा है 300 प्लस 390 में सिर्फ नौकरी लेने के लिए। और मैं आपको ये बता दूं कि ये बिगिनर के लिए भी सेम ही है और एक जो आपका रिपीटर है, जो बार बार रिपीट कर रहा है, उसके लिए थोड़ी सी चीज़ें चेंज होगी, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन स्पेशली अगर आप बिगिनर हैं, अगर आपको आगे तैयारी करनी है, थोड़ा सा बेसिक्स आपका क्लियर है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया स्ट्रेटजी है। आप इसको फॉलो करिएगा और हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब इसमें इंक्लूड क्या क्या चीज़ें वो देख लेते हैं। फुल प्रूफ स्ट्रेटजी है भाई, बेवकूफ़ बनाने वाली कोई स्ट्रेटजी नहीं है। Subjectwise Strategy देंगे आपको, Subjectwise Booklist देंगे आपको, कौन से टीचर को फॉलो करना है ये भी बताऊंगा मैं, बिल्कुल निरपेक्ष होकर बताऊंगा, बिल्कुल न्यूट्रल होकर बताऊंगा कि आपको किस टीचर को फॉलो करना है, मैंने किस टीचर को फॉलो किया था, और यूट्यूब चैनल कौन सा फॉलो करना है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, और क्लासेस फ्री अगर लेनी है तो यूट्यूब पे कहाँ से लेनी है। आपको एक चीज़ और बता दूं मैं कि तैयारी करने से पहले ना इंसान को सबसे पहले ये जानना होता है कि सिलेबस क्या है, और सिलेबस अगर जान गया तो उसको सबसे उसको दूसरा स्टेप ये उठाना होता है कि भाई इसमें से क्या नहीं पढ़ना है। अगर इंसान को ये पता चल गया कि क्या नहीं पढ़ना है तो फिर वो उसका फोकस सिर्फ उन चीज़ों पे होगा जो पढ़ना है। मैं आपको बताऊं, लोग कोई छः महीने में तैयारी करके निकल जाता है और कोई पाँच पाँच साल से तैयारी कर रहा है, कुछ तो डिफरेंस होगा ना, दोनों एक ही सिलेबस पढ़ रहे हैं, क्यों ऐसा होता है? स्मार्ट स्टडी, आपको स्मार्ट स्टडी भी करनी होगी। अब आपको हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी करना है। तो ये उसी का पूरा मेल जोल है स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क का। ये जो तीन पेज का पीडीएफ है, ये पीडीएफ मैं आपको अपने Telegram ग्रुप में डाल दूंगा। आप मेरे Telegram ग्रुप से जुड़ जाइए, CGL Elixr By KK, जिसका पॉपअप स्क्रीन पे आ रहा होगा। आप वहां जुड़ के ये पीडीएफ ले सकते हैं और आप अपना आराम से टारगेट बना बना के देख सकते हैं। इसके बाद वीडियोस और भी आएंगे कि एडवांस मैथ को टैकल कैसे करना है, अर्थमेटिक को कैसे टैकल करना है, इंग्लिश में इस चीज़ को कैसे टैकल करना है, उस चीज़ में भी आपको वीडियो बताऊंगा। बस आप कमेंट कर दीजिएगा कि और क्या क्या आपको जानना है। बाकी वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल पर सिर्फ पढ़ाई ही नहीं, हम अपनी बातें भी करते हैं, आपके जीवन में क्या परेशानी चल रही है, क्या मैं उसको उसमें आपकी कोई मदद कर सकता हूँ, क्योंकि मैं रोज़ लगभग दस लोगों से बात कर लेता हूँ। कोई परेशान है एक फैमिली से, किसी के पास पैसे नहीं है, किसी की गर्लफ्रेंड छोड़ के चली गई है, किसी का बॉयफ्रेंड छोड़ के चला गया है, तो इन सारी परेशानियों का <laughs> सोल्यूशन मैं देता रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरा फेवरेट सब्जेक्ट जो है मैथमेटिक्स, उसका स्टार्ट करेंगे। मैथमेटिक्स में हमारा टारगेट है भाई नब्बे क्वेश्चन में से अस्सी प्लस क्वेश्चन, अस्सी नंबर हमको लाना है। नब्बे नंबर में से हमें अस्सी नंबर लाना है। क्वेश्चन होंगे आपके तीस और एक क्वेश्चन का नंबर होगा आपका तीन, मतलब टोटल हो जाता है नब्बे नंबर। माइनस मार्किंग होगी, इसका एक नंबर माइनस हो जाएगा अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो, ठीक है। उस हिसाब से हमें करना है। हमारा टारगेट इसमें ये है कि हमें इसमें कम से कम पच्चीस से अट्ठाईस क्वेश्चन सही करने हैं। अगर बहुत अच्छी तैयारी चल रही है तो तीस क्वेश्चन सही हो जाने चाहिए, लेकिन कम से कम पच्चीस से अट्ठाईस तक तो हमेशा सही ही सही करना है, इतना टारगेट है और उसी हिसाब से इस स्ट्रेटजी को बनाई गई है। सबसे पहले हम बुक लिस्ट देखेंगे कि आपको बुक कौन कौन सी पढ़नी है। बुक आपको भाई मैं बता रहा हूं, एसएससी क्लियर करने के लिए आपको प्रीवियस ईयर करना ही पड़ेगा। विदाउट प्रीवियस ईयर आपका एसएससी क्लियर नहीं होगा। तो सबसे पहले हम करेंगे किरण पब्लिकेशन की किताब, जिसमें दस हज़ार क्वेश्चंस लगभग हैं। उनको रट जाना है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार ऐसे रटना है, ठीक है। अभी मैं बताऊंगा कैसे। आपका जो क्लास नोट्स है वो आपके पास होना चाहिए, मॉक का मेंबरशिप होना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये टेक्स्ट बुक ही आपको लेना है, नहीं, आपके पास जो मॉक के एक्सेस है आप उस मॉक को लीजिए, जिस मॉक को देने में आपको अच्छा लगता है वो लीजिए। मैंने टेक्स्ट बुक दिया है इसलिए मैं यहाँ पे टेक्स्ट बुक लिख रहा हूँ। आपको जो भी मॉक अच्छा लगता है आप दीजिए। आपके पास ये तीन चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। अब सिलेबस को कंप्लीट कैसे करना है, जो बिगिनर्स है उनके लिए, जिनका पूरा हो चुका है उनके लिए तो काम खत्म हो गया, जो बिगिनर्स है जिनको सिलेबस करना है उनको कैसे करना है। तो सिलेबस करने के लिए भाई आपके पास है तीन टीचर जिनका मैं जिन पे मुझे भरोसा है। सबसे पहले मैं भरोसा करता हूं अभिनय सर पे, जो अभिनय मैथ्स सर है, अभिनय अभिनय सर हैं जो मैथ्स पढ़ाते हैं। उनका तो मैं बता दूं आपको ऑलमोस्ट कंप्लीट सिलेबस उनके चैनल पे मिल जाएगा अभिनय मैथ्स पे। अगर आप उनका कोर्स नहीं भी लेते हैं तो कंप्लीट सिलेबस उन्होंने पढ़ा रखा है free. Gagan Pratap sir second, इनका भी आपको सिलेबस लगभग लगभग मिल जाएगा, लेकिन अगर आप इनके बैच से पढ़ते हैं तो ज़्यादा बहुत बड़ा फीस नहीं है इनका, हज़ार हज़ार पंद्रह सौ रुपये फीस की आती है, अभी तो शायद पाँच सौ रुपये में चल रही है। लेके आप आराम से कर सकते हैं, अच्छे से कराते हैं, अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं, आपको समझ में आएगा। और जो सबसे आखिरी नाम लिखा है मैंने, आभास सैनी, भाई साहब he is legend in my opinion, in my eyes.
मैंने इनके फ्री वीडियोस देखे हैं, मैंने आज तक किसी भी टीचर का कोर्स नहीं लिया, लेकिन मैंने इनके फ्री वीडियोस देख के बहुत कुछ सीखा है और आप भी इनके फ्री वीडियोस देख के बहुत कुछ सीख सकते हैं। अभिनय अब्बास सर, माफ़ी चाहूँगा, मैंने आपको बहुत परेशान किया था मैसेज करके, क्योंकि मैं उसमें बहुत परेशान था और मैं आपको मैसेज कर रहा था, बट मैं जानता हूँ कि आप बिज़ी होंगे और रिप्लाई किए भी थे, लेकिन बाद में आपने रिप्लाई नहीं किया और मैंने आपको दोबारा मैसेज भी नहीं किया। तो अगर कोई स्टूडेंट अब्बास सर का ये देख रहा हो तो उनको प्लीज़ बता देना कि मैं उनको याद कर रहा था। बाकी उनका भी सिलेबस तुमको मिल जाएगा, लेकिन उनके जो शॉर्ट्स वीडियोज़ है ना, उनको ज़रूर देखना है जाके, ठीक है। बाकी तुम कोर्स किसी से भी करो, लेकिन आभास सर का जो शॉर्ट्स वीडियो है उनको ज़रूर देखो जाके, वो तुम्हें बहुत कुछ सिखाएंगे। In two minutes you will learn very much. अब भाई ये तो चीज़ें थी कि किताब कौन सी पढ़नी है और किस टीचर से पढ़नी है, लेकिन पढ़ना कैसे है, how to proceed, पढ़ना कैसे है, अब इस पर थोड़ा सा डिस्कस कर लें। ये कोई नहीं बताता है आपको, लेकिन मैं बताऊंगा। आपको डेली एक घंटा कॉन्सेप्ट रिवीजन करना है। जो भी आपने चैप्टर पढ़ा है उसका कॉन्सेप्ट रिवीजन आपको डेली एक घंटा करना है, जैसे मेंसुरेशन का। दूसरा काम क्या करना है आपको, दूसरा काम आपको डेली दो घंटे अपने कोर्स पे ध्यान देना है या सेल्फ प्रैक्टिस। अगर आप बिगिनर हैं तो आप अपने कोर्स पे ध्यान दीजिए, जो कोर्स आपने लिया उस पर दो घंटे टाइम दीजिए। और अगर आप रिपीटर हैं, आप दो बार पहले दे चुके हैं, आपको सिर्फ रिवीजन की जरूरत है, तो दो घंटे आप सिर्फ प्रैक्टिस करिए, सिर्फ प्रैक्टिस करिए, प्रीवियस ईयर से प्रैक्टिस करिए, ठीक है, self practice from previous year. और तीसरी चीज़ क्या करनी है आपको, तीसरी चीज़ डेली एक सेक्शनल मॉक टेस्ट देना है। टेक्स्ट बुक पे दे लो आप, चाहे किसी पे दे लो आप, किसी भी एक मॉक टेस्ट को डेली आपको सेक्शनल एक मॉक टेस्ट देना है। सेक्शनल मॉक टेस्ट जो होगा, जो तीस नंबर का होगा, जो तीस क्वेश्चन का मॉक टेस्ट होगा और तीस मिनट का होगा मेरे ख्याल से, या पच्चीस मिनट का होगा, ये आपको मॉक टेस्ट देना है। बाकी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप सिर्फ इन्हीं तीन टीचर्स को फॉलो करिए, जो टीचर का आपको समझ में आता है आप उस टीचर को फॉलो कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। मैंने इनको फॉलो किया है तो मैं आपको बस बता रहा हूँ। जो ये मेन है, एक घंटे आपको डेली रिवीजन करना है अपने कॉन्सेप्ट्स का, दो घंटे आपको या तो अपनी क्लास लेनी है या तो आपको प्रैक्टिस करनी है प्रीवियस ईयर से, और तीसरा काम करना है कि आपको डेली एक मॉक टेस्ट देना है और जो क्वेश्चन इसमें फंसता है उसको आपको बुक मार्क करना है। जो क्वेश्चन आपको फंस रहा है उसको बुक मार्क करिए ताकि आप दोबारा उसको रिवाइज कर सकें। अगर बुक मार्क नहीं करना चाहते हैं तो आप एक बार, मैं तो कहूँगा कि डायरी पे लिखिए, क्योंकि जब आप चीज़ें को लिखते हैं तो आपके दिमाग में जाके कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस माइंड में फिट हो जाता है। तो ये थी हमारी टोटल मैथ्स स्ट्रेटेजी। फिर भी मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के बताऊंगा कि अर्थमेटिक को टैकल कैसे करना है और एडवांस को टैकल कैसे करना है। बाकी अब चलते हैं अगले सब्जेक्ट पे। अगला सब्जेक्ट हमारा आएगा भाई इंग्लिश, जो मेरा सेकंड फेवरेट सब्जेक्ट और मोस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट सब्जेक्ट है। अब इसमें हमारा टारगेट है कि 135 नंबर में हमको कम से कम 120 नंबर से ऊपर ले आना है, ये हमारा टारगेट है इसमें। और इसके लिए मैं आपको बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी बता रहा हूँ, आप ले आ भी सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि आपको बुक लिस्ट कौन सी फॉलो करनी है। हाँ, previous year same Kiran publication की आप प्रीवियस से ले लीजिए, आपको सबसे पहले उसको रट्टा मारना है। आपके पास अगर क्लास नोट्स है ग्रामर के लिए तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं, लेकिन मैं ग्रामर के फेवर में उतना ज़्यादा रहता नहीं हूँ। लेकिन नीतू मैम की जो बुक है प्लिंथ टू पैरामाउंट, आप वहाँ से कर सकते हैं, बुक लिस्ट में भी वो आएगा। कोई ना कोई आपके पास मॉक मेंबरशिप होना चाहिए, सेम एज मैथमेटिक्स, आपके पास एक मॉक मेंबरशिप होना चाहिए। Plinth to Paramount for grammar, देसी जुगाड़ आपको वोकेबलरी के लिए करना है, जो कि अमेजन और फ्लिपकार्ट पे आपको मिल जाएगा, ऑनलाइन मिल जाता है। और some of your favourite novels, अगर आपको नॉवेल्स पढ़ना अच्छा लगता है तो आपके कुछ फेवरेट नॉवेल्स होने चाहिए। अगर आपको न्यूज़पेपर पढ़ने में इंटरेस्ट है तो आप न्यूज़पेपर भी उसको रख सकते हैं, यहाँ पे आप ऑप्शन में न्यूज़पेपर भी लिख सकते हैं। लेकिन मैं नॉवेल्स पे ज़्यादा फोकस करता हूँ क्योंकि न्यूज़पेपर इंटरेस्टिंग नहीं होता और नॉवेल्स इंटरेस्टिंग होते हैं। और जब आपका किसी चीज़ को पढ़ने में इंटरेस्ट होता है तो आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है, और English is all about understanding, जहाँ तक मैं अभी तक समझ पाया हूँ। अगर आपको इंग्लिश समझ में आ रहा है एज अ लैंग्वेज, अगर आप इंग्लिश को पढ़ रहे हैं तो आप इंग्लिश में बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। एज अ सब्जेक्ट अगर आप इंग्लिश को पढ़ रहे हैं तो आप इंग्लिश में अच्छा स्कोर करने से चूकेंगे हर बार। तो अगर आप लैंग्वेज की तरह पढ़ेंगे, मेरी बात मान के, तो आपको ये इंग्लिश बहुत अच्छा स्कोर देके जाएगा। उसके लिए आपको नॉवेल्स पढ़नी पड़ेगी या जिस चीज़ में भी आपका इंटरेस्ट है। अगर आपको न्यूज़पेपर पढ़ना अच्छा लगता है तो आप न्यूज़पेपर पढ़िए, बस आप। और अंडरस्टैंडिंग का मतलब ये होता है कि अगर आप कोई लाइन पढ़ रहे हैं तो आपको उस लाइन का मतलब समझने के लिए अलग से टाइम ना देना पड़े, उसको दोबारा ना पढ़ना पड़े। अंडरस्टैंडिंग का मतलब ये है कि आप लाइन पढ़ रहे हैं और उसके साथ के साथ आपको उसका मतलब समझ में आता जा रहा है, तो इसका मतलब है कि आपका अंडरस्टैंडिंग स्किल डेवलप हो रहा है। अब सिलेबस कैसे करना है, जो आपके तैयारी कर चुके हैं उनके लिए और जो तैयारी अब स्टार्ट करेंगे उनके लिए, तो आपको किसी न किसी एक टीचर का कोर्स लेना पड़ेगा। नीतू मैम से आप पढ़ सकते हैं, केडी कैंपस में नीतू मैम जो पढ़ाती हैं वो अभी अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत सारे फ्री वीडियोस भी डाल रही हैं, तो आप वहाँ से भी देख के सीख सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, सारा गेम अंडरस्टैंडिंग का है। जितनी प्रैक्टिस आप करेंगे उतना ही अच्छा आपका इंग्लिश स्कोर करेगा। आप इंग्लिश में English by Rani ma'am YouTube पे उनका भी एक चैनल है, वहाँ पे उनको फॉलो कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा पढ़ाती हैं ये दोनों मैडम लोग, बहुत बढ़िया पढ़ाती हैं। यूट्यूब पे फ्री कंटेंट्स भी इनके बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं, आप आराम से कर सकते हैं। अब मेन बात करेंगे कि करना कैसे। बता तो आपको सब देता है कि कौन सी किताब पढ़नी है, कौन से टीचर को फॉलो करना है, लेकिन अब हम बात करेंगे कि इसको करना कैसे है, how to proceed. सबसे पहले हमको करना है डेली रीडिंग करना है, पंद्रह मिनट आपको कम से कम डेली रीडिंग। आपको कुछ भी पढ़ना हो, न्यूज़पेपर पढ़ना हो, आपका जो फेवरेट नॉवल है उसको पढ़ना हो, कुछ भी पढ़िए, लेकिन डेली आप पंद्रह मिनट पढ़िए, रीडिंग करिए। दूसरा टारगेट आपका पचास वोकैब का, पचास वोकैब का टारगेट है, जिसमें sino, anto, one word substitution और इडियम फ्रेजेज आते हैं। आप कोई भी किताब अच्छे से पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आपको देसी जुगाड़ से पढ़ने के लिए। लेकिन आपको जिस किताब से याद होता है आप उस किताब से कर सकते हैं, लेकिन पचास वोकैब आपको डेली टारगेट रख के करना है। हाफ आवर आपको, मतलब कि आधे घंटे आपको अपना ग्रामर के रिवीजन को देना है, आधे घंटे ग्रामर की रिवीजन को देना है। चौथा काम करना है आपको one comprehension and one cloze test from previous year. जो आपका प्रीवियस ईयर के पुराने क्वेश्चन है, जैसे सी के पूछे गए संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे, दो हज़ार एक, दो हज़ार दो के जो क्वेश्चन है, वो बहुत ही बढ़िया बढ़िया कॉम्प्रहेंशन और बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्लोज टेस्ट दिया हुआ है। आपको डेली एक क्लोज टेस्ट और एक कॉम्प्रहेंशन वहां से सॉल्व करना है। पांचवा चीज आपको करना है कंप्लीट, एक सेक्शनल टेस्ट जरूर देना है, पैंतालीस क्वेश्चन का एक सेक्शनल टेस्ट आपको डेली देना है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट देना है, बाकी कुछ करे या ना करे लेकिन आपको ये जरूर करना है, उसको एनालाइज करना है कि आपने क्या गलती की है। छठा, ये ऑप्शनल है, छठवां वाला ऑप्शनल है, ये अगर आपको अपने ऊपर कंट्रोल है तो कर सकते हैं। Try to watch any web series और मूवी और any news channel with subtitles and read the subtitle specifically. आपको मूवी पे ध्यान नहीं देना है, आपको ध्यान देना है उसके सबटाइटल्स पे। जो सबटाइटल नीचे लिख के आ रहा है उसको पढ़िए और जो एक्शन मूवी में हो रहा है उससे उसको कोरोबोरेट करके देखिए कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। इससे भी आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ही ज़्यादा कीन होती है, बहुत ज़्यादा डेवलप होती है। मैंने अपनी सारी अंडरस्टैंडिंग सिर्फ वेब सीरीज से ही की है, लेकिन ये है कि मैंने तैयारी के समय वेब सीरीज़ नहीं देखी है, कॉलेज के टाइम पे देखी है। इस वजह से मेरा अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छा हो गया था और मैं शुरू से ही क्लास टेंथ से लेके अभी तक जितनी भी मैं मूवीज़ देखता हूँ वो सिर्फ इंग्लिश में ही देखता हूँ। तो आप भी कोशिश करिए ऐसा कुछ करने का, कुछ भी देख रहे हैं इंग्लिश में देखिए। और सातवां जो चीज़ है जो आप हम करते हैं खुद के साथ, try to talk to yourself in English. अपने आप से बात करिए, जैसे आप अपने आप से बात करें कि यार व्हाट आई एम डूइंग, मैं क्या कर रहा हूँ यार, पढ़ नहीं रहा हूँ, तो आप ऐसे बात, व्हाट आई एम डूइंग यार, व्हाई एम नॉट स्टडिंग, इस तरीके से ना आप अपने आप से खुद से बात करिए। जब भी आप बातें करते हैं ना खुद से, जब आप अपने आप को इन चिंतन करते हैं, जब मनन करते हैं, तो उसको इंग्लिश में करने की कोशिश करिए। हंड्रेड परसेंट ये स्ट्रेटजी जो है आपकी कारगर होगी, कारगर स्ट्रेटजी है ये, मैं बता रहा हूँ आपको। आप आराम से पैंतालीस क्वेश्चन में से चालीस क्वेश्चन से बयालीस क्वेश्चन सही करके आएंगे, हंड्रेड एंड टेन परसेंट। आप बस इस स्ट्रेटजी को फॉलो करिए। इंग्लिश का सब्जेक्ट आएगा रीजनिंग, जो कि है वेटेज है और इसको करने के लिए बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत छोटा सा स्ट्रेटजी है इसके लिए, आपको डेली एक घंटे आपको इस पर देने हैं। टारगेट हमारा है नब्बे में अस्सी प्लस, जैसा कि मैथ्स का था। बुक लिस्ट सबसे पहले ध्यान देते हैं। बुक लिस्ट की अगर हम बात करेंगे तो बुक लिस्ट में हमें सबसे पहले किरण की प्रीवियस ईयर देखनी है टिल डेट तक, अभी तक जो लेटेस्ट प्रीवियस ईयर आपकी आई है उसको देखना है। एनी बुक, जो मैं आपको स्पेशल चीज़ में बताने जा रहा हूँ, any book of bank clerk exam level for the topics like statement conclusion, statement assumptions and sitting arrangements. Sitting arrangements के क्वेश्चंस, स्टेटमेंट एजम्पशंस के क्वेश्चंस, स्टेटमेंट कंक्लूजन्स के क्वेश्चंस आपको किसी भी बैंक लेवल के क्लर्क लेवल के बुक से करना है। जैसे कि एसबीआई क्लर्क हो गया, आईबीपीएस क्लर्क हो गया, एसबीआई क्लर्क तो फिर भी बहुत टफ हो गया, आईबीपीएस क्लर्क हो गया, और एक जो बैंक होता है जो रूरल ग्रामीण बैंक होता है, क्या नाम है मुझे, आरआरबी, आरआरबी के जो बुक्स होते हैं उसके जो क्लर्क लेवल के क्वेश्चंस हैं, स्टेटमेंट कंक्लूजन के, स्टेटमेंट एजम्पशंस के और सिटिंग अरेंजमेंट्स के, इन क्वेश्चंस को आपको करना है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट करना है। बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि सिर्फ इन्हीं क्वेश्चन से रीजनिंग को टफ बनाया जा सकता है और एनालॉजी और नम-, जो कोडिंग डिकोडिंग होता है वो सबके लिए टफ होता है। वो एग्जामिनर ने क्या सोच के बनाया है आपको नहीं पता, लेकिन जो एग्जामिनर टफ बना सकता है क्वेश्चन वो स्टेटमेंट कंक्लूजन, स्टेटमेंट एग्जाम्पशंस और सिटिंग अरेंजमेंट से बना सकता है। तो इसके लिए इस बार आपको तैयार होकर जाना है, क्योंकि इसी क्वेश्चंस ने धप्पा किया है दो हज़ार बाईस के सीजीएल में, तो दो हज़ार तेईस वाले बिल्कुल तैयार होकर रहेंगे।
अब भाई किताब तो बता दी, अब प्रोसीड कैसे करना, हाउ टू प्रोसीड करना कैसे है, आपको डेली का टारगेट क्या होना चाहिए आपका रीजनिंग के लिए। सबसे पहले आपको पहला नंबर जो दिख रहा होगा, solve 50 questions daily from Kiran previous year. आपको प्रीवियस ईयर कोई किताब ले लेनी है, किरण की पब्लिकेशन की ले लेंगे तो चैप्टर वाइज होती है, अच्छी होती है। 50 क्वेश्चन आपको डेली सॉल्व करना है वहां से। दूसरा जो आपका काम है, दूसरा काम आपको करना है solve one sectional test online. ये आपको हर सेक्शन में करना है, आपको एक सेक्शनल टेस्ट जरूर देना है, आपको 100% देना है और उसको एनालाइज करना है। तीसरा काम आपको करना है एक पजल, 5 स्टेटमेंट कंक्लूजन, 5 स्टेटमेंट एजम्पशंस, 2 sitting arrangements from the book of banking reasoning of clerk level. जो मैंने आपको बताया कि किसी भी क्लर्क बैंक के किसी भी क्लर्क लेवल की किताब लेके आपको ये सारी चीज़ें आपको डेली करनी है। इससे क्या होगा, आपका अंडरस्टैंडिंग धीरे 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 बनता जाएगा और आप अच्छा स्कोर कर लोगे। आपको वहाँ पे टाइम कम लगेगा स्कोर करने में और बहुत ही फायदेमंद होगा। अगला जो है आखिरी चौथा नंबर जो है, mark the question you are unable to solve और डूइंग रॉन्ग। हर क्वेश्चन को आपको मार्क करना है जो आपसे नहीं हो पा रहा है या जिसको आपने गलत किया है। आपको देखना है कि क्या आपको उस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट मालूम है। अगर मालूम है तो अच्छी बात है, दोबारा से उसको बना लीजिए। अगर नहीं मालूम है तो आपको उस पर स्पेशली यूट्यूब पे जाइए, डायरेक्टली सर्च करिए उस टॉपिक का नेम, उस टॉपिक का कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़िए, क्योंकि हर एक कॉन्सेप्ट का फ्री वीडियो पड़ा हुआ है यूट्यूब पे। आप एक सर्च डालेंगे पचास वीडियो खुल के आ जाएगा। रीजनिंग है, तर्क है, सबका तर्क अलग अलग होता है। आप एक दो वीडियो जो चैप्टर का देखिए, आप अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करिए और फिर से उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए, हंड्रेड परसेंट आप उस क्वेश्चन को कर लेंगे। ये था भाई आपके रीजनिंग का रामबाण, जिसमें आपको 80 प्लस नंबर लाना है नब्बे में से। और ये रहा मैं, जो थोड़ा सा हैंडसम तो हूँ ही, पता नहीं लोग क्यों कहते हैं कि शक्ल अच्छी नहीं है। और यूट्यूब पे तो आप मुझे फॉलो कर ही रहे हैं, बट Telegram पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, CGL Elixr By KK। ये मेरे ग्रुप का नाम है, CGL Elixr By KK। आप यहाँ पे आके मुझसे फॉलो कर सकते हैं। और इस ग्रुप का काम सिर्फ गाइडेंस करना एग्जाम के लिए नहीं है। मैं लोगों से बात करता हूँ जो लोग परेशान हैं, किसी की गर्लफ्रेंड छोड़ के चली गई है, किसी का बॉयफ्रेंड छोड़ के चला गया है, कोई फैमिली से परेशान है, कोई पैसे से परेशान है, किसी के मॉक में नंबर नहीं आ रहे हैं, तो मैं सबसे ही बात करता हूँ, सबको टाइम देता हूँ। आप मुझसे बात कर सकते हैं अगर आप परेशान हैं तो। बाकी अब अगला सब्जेक्ट देखते हैं, रीजनिंग हो गया। नेक्स्ट सब्जेक्ट हम देखेंगे अपना जीके, जो कि अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, जिसको हम सबसे ज़्यादा नेग्लेक्ट करते थे। कहते हैं ना हर कुत्ते का दिन आता है, तो वही बात है। ये जीके को हमने बहुत नेग्लेक्ट किया सीजीएल में, और अब उसका दिन आ गया है कि आपको 25 मतलब कि 75 क्वेश्चन का जीके करना है और आप उसमें जितना अच्छा स्कोर करेंगे वही आपका रैंक डिसाइड करेगा। तो जीके के लिए मैंने एक अच्छी सी स्ट्रेटजी बनाई है, इसको आप बिल्कुल अच्छे से देखिए और इसको बिल्कुल अच्छे से फॉलो करिए। आप hundred percent forty five plus score कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे बुक लिस्ट।
बुक लिस्ट में हम सबसे पहले देखेंगे लूसेंट सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव आपके पास होनी चाहिए। दूसरी जो मेरी फेवरेट बुक है मनोहर पांडे जी की, जो लेटेस्ट किताब होगी आपकी अरिहंत पब्लिकेशन की आती है स्टैटिक के लिए, स्टैटिक जीके के लिए आपको वो किताब फॉलो करनी है। प्रीवियस ईयर की आपके पास किरण पब्लिकेशन की किताब होनी चाहिए जिससे आप प्रीवियस ईयर कंप्लीट कर सकें। अब भाई किताबें हो गई, अब करना कैसे इन किताबों को वो देखते हैं। पहले मुझे देख लो मैं कितना हैंडसम लग रहा हूँ यहाँ पे। चलो आ जाओ किताब देखते हैं। हाउ टू प्रोसीड, जो मेन चीज़ है कि हाउ टू प्रोसीड, आपको करना कैसे है। तो आपको सबसे पहला काम करना है give 15 days to every subject to complete it. Her subject को 15-15 दिन दीजिए, 15 दिन हिस्ट्री को दीजिए, 15 दिन ज्योग्राफी को दीजिए। पहले दूसरा करना कैसे है, first complete the subject then complete it from previous year. पहले सब्जेक्ट कंप्लीट करिए, फिर उस सब्जेक्ट को प्रीवियस ईयर को कंप्लीट करिए, then complete from Lucent objective, उसके बाद लूसेंट ऑब्जेक्टिव से उसको कंप्लीट करिए। ये तीन काम आपको एक सब्जेक्ट के लिए करना है और इसके लिए आपको 15 दिन दिया जा रहा है, ठीक है। 15 दिन में आपको ये दोनों काम करना है। उसके बाद तीसरा काम क्या करना है आपको, half hour to static GK from Manohar Pandey. Manohar Pandey ji की जो किताब है उससे आपको आधे घंटे डेली स्टैटिक जीके पढ़ना है। चौथा काम वो करना है half hour to current affairs, आधे घंटे आपको कोई भी मैगजीन पढ़नी जिससे आपका रीडिंग स्किल भी बहुत अच्छा हो जाएगा और मैगजीन के साथ साथ तैयार करंट अफेयर आपका तैयार होता रहेगा। बाकी जो पांचवा और आखिरी चीज़ है ये है कंप्लीट एक YouTube video of GS Vipin Goyal sir in 2 days. इतना टाइम आपके पास नहीं होगा, इसलिए मैं आपको एक वीडियो देखने के लिए 2 दिन का समय दे रहा हूँ। उनके चैनल पे बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं, आप उनकी एक वीडियो को 2 दिन में देखा करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। हो सकता है कि वो क्वेश्चंस आपको डायरेक्ट मिल जाए क्वेश्चंस, अ, पेपर में। तो ये काम आपको ज़रूर करना है। मुझे नहीं पता कि आप लोग यहाँ तक, यहाँ तक वीडियो में पहुँच पाए हैं कि नहीं, तो जो जो वीडियो यहाँ तक देखा है प्लीज़ वीडियो पे नीचे कमेंट करिए और कैसा लगा आपको ये बताइए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Telegram चैनल जो है ये Telegram channel CGL Elixr By KK, इसको जरूर ज्वाइन करिएगा। इसी पे आपको ये पीडीएफ मिलेगी ताकि आप उससे कोरोबोरेट कर सके कि आपको क्या-क्या करना है। बाकी अगर कोई परेशानी हो तो भी मुझसे बता सकते हैं, Telegram पे मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं, मैं सबसे बात कर लेता हूँ अगर मुझे जेन्युइन प्रॉब्लम लगती है तो। और ये स्ट्रेटेजी को फॉलो करना है आपको अगले 6 महीने तक अगर आपको CGL में सिलेक्शन लेना है तो। बहुत लोग स्ट्रेटजी दे रहे हैं लेकिन मेरे 5000 फॉलोअर्स हैं, अगर उसमें से 2000 फॉलोअर्स भी इसको फॉलो करके अगर 2000 फॉलोअर्स में से 70% भी सिलेक्शन ले लेते हैं तो मेरा मेहनत सफल है भाई। बाकी जो जो इस वीडियो को यहाँ तक देखा है कमेंट जरूर करिए, मुझे अच्छा लगेगा, ये थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ भाई कोई तो देख रहा है। बाकी चलते हैं, जय हिंद, गुड नाइट।